आपका आपना दोफोल टेखनिक लास में स्वागत है इस कलास में हम लोग पिछले कलास की भाती हम लोग इस कलास में एक बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक पे हम लोग डिसकस करने वाले हैं जिसका नाम है सिंख्रोनस सेंक्रोस कहें ज्यादा बढ़ी है ठीक है तो सिंक्रोस और आपका एक और टॉपिक है रिजॉर्वर यह बहुत जादा इंपोर्टेंट है और एक्जामरी बहुत बार आपका यह रिपीटेड है मतलब कि इसके आगे जरह हम यहां लग भी भी आई भी लगा दें न जितना भ के अगे इस सबख़गारि यह बात तो सब्से हम बात करेंगे सैक्रोस होता क्या है फिर सैक्रोस के बारे में हम भदनी उसके बारे में लोग डाइग्राम को سमझेंगे और बेन आपिर हम लोग धरकी सुम्जेंगे किक है तो चीजिए हम बात करते हैं साइक्रोस पर और साइक्रो ये यू वर्ड है कि देख रहे हो सैक्रो सैंक्रो आप कहने तो चीए भी बात करते हैं इस टॉपिक पे सब से पहले हम दाइग्राम के तरह पड़ते हैं और समझते हैं कि यह है क्या यह अद्भू चीज जो आपके ऐसा हमने दिख रहा है कुछ समझ नहीं आ रहे हैं देखे हम स्टार्टिंग में ही मेजर्मेंट में हमें एक बात का हमेशा जिक्र किये हैं कि हम जो भी टॉपिक सुरुवाती दौर से जो हम पढ़ते हैं वो केवल और केवल किस परपस से तो कॉम्निकेशन के परपस से और कॉम्निकेशन सिस्टम में जो जो एकुपमेंट्स होते हैं और उसमें जो जो कंपोनेंट्स यूज किया जाता है वो सारे ब्लॉक्स के बारे में उसके अंदर जो सर्कीट रहते हैं उसके बारे में या फिर उसके अंदर उस सर्कीट में जो जो elements connected रहते हैं उसके बारे हम लोग study करते हैं तो साइक्रो जिस समय सिंक्रो आया उस सिंक्रो जो होता है ये भी आपका communication system का ही पार्ट है जैसे हम कहें कि कोई transmitter तो transmitter जो होता है वो आप देखे होंगे जहां से signal का मतलब कि transmit किया जाता है और receive किया जाता है तो कहिएगा सर वो तो हम लोग के पास भी है मॉइल फोन से भी करते हैं लेकिन मैं इसका बात नहीं करता हूं जहां टावर होता है बड़े-बड़े transmitters लगे हुए होते हैं जैसे कि आप भी दभारती बगर यह सब कर ले ले तो वह सब भी क्या होता है वहां भी हमारा transmission reception होता है station मोली में बात करें station का तो वहां पे जो आपका transmitter होता है या receiver होता है ठीक है तो वह देखिए जोदेगा उसको कभी कभी उसको rotate करने की जगरत पड़ती है यह आपका यह आपका antina सपोस्पोज इस तरह से है आप इस बात को समझने का पर्यास करते हैं यह आपका कहीं fix होगा ना तो यह fix होगा और यह आपका यहाँ से इस तरह से अन्टीन आपका है जहां से यह transmit कर रहे हैं और एक दूसरे end पे एक और हमारा कुछ इस तरह से है receiving antenna जिसके मदद से हम receive करते हैं यह लूँ ठीक है अब यहां जो receive करेंगे तो यह अगर direction हमारा इसका direction हमारा कुछ पर जरूटेट करने की जरूट पड़े सपोस्थ तो हम rotate जब करेंगे तो हमारा की connection हमारा प्रेंड हो जाए मतलब सभी से मिलेगा नहीं तो फिर हमें जरूट पड़ेगी इसको मिलाने की मैं स्कारा से घ्रमें अपका दिस एक का बड़े सी कहते हैं बड़े साइज के वहां पे रोटेयों रोटेट कराना उतनी बड़े 흡़े का बहुत दिक्कत होगी तो वहां पे रोटेशन की बात आएगी तो हम यूज करेंगे सिंख्रों का इसके वदब से हम उसको रोटेट करेंगे इतनी बात पी तो हम समझ में आ गई अब हम बात करते हैं इसके इंट्रोडक्शन पे देन आफ्टर हम पहुंचेंगे इसके डाइड़न वे ठीक है चलिए बात करते हैं सबसे पहले कि यह होता क्या है चुकि हम पढ़ रहे हैं कौन तो है कि इसक्ष प्रगावका ट्रांस्डियु सर ठीक है टो यह देशलिटेशमेंने को और इसतार से डिस पलेशंट को यहां रोटेशन की पान करें मतल्यां ऐंग्याग्यां डिस्प्लेश्मेंट अंग्याकक्ड एंवना फोल्टिज में क不好 में हम यहादो कोट करेंगे पॉइंट नंबर वन की इस टाइप ऑफ ट्रांस्डूसर क्या मतना है ट्रांस्डूसर विस ट्रांस्फॉर्ण जो प्रदलता है एंगुलर पोजीशन ओफ दस्व इंटू एन इलेक्ट्रिकल सिगनल यही बात अभी हम बताए जिसके बारे में पॉइंट नंबर वन करेंगे तो सबसे पहला हम आएविलर कोजीशन ओफ सांस्थो सांस्थे आथ और उसका जो पूजीशन रहता है उसको रोटे आधके रॉधा कर रहे और यह इसका angular position को electrical में मतलग current में हम conversion करते हैं ठीक है next point पर हम लोग बढ़ते हैं It is a type of rotary electrical transformer देखिए दुखसरा point बहुत ही important बात कर रहा है यह क्या कह रहा है कि एक प्रगार का rotary electrical transformer है आप चुकी इस term को आपको खाई लिए यह transformer मतलग इसमें दो winding का होना जरूरी है एक आपका primary winding होगा और दूसरा आपका secondary winding होगा होगा न तो यहां पर primary winding कौन सा होगा secondary winding कौन सा होगा अब आईए diagram पे यह आप देख रहे हो यह जो जितना भी section देख रहे हो यह क्या है इससे आप इसका modified form यह आपका diagram बना हुआ है यह साफ्ट है और यह जितना भी देख रहे हो एक एक जो बना हुआ है यहां पर आपका binding है मतलग कि secondary winding है यहां पर तीन ही दिखाया गया है लेकिन इसमें बहुत साथा बहुत सारा होता है यहां पर बहुत साला होता है यह सारा denote करना है क्या तो inductor of coil को that means secondary winding तो primary winding कहा होगा primary winding देखिया आपका यह रहा रोटर कोईल का जो winding होगा यही आपका primary winding होगा rotor coil जो होगा primary winding होगा जबकि आपका a starter winding जो होगा that means यह वाला winding a starter winding यह आपका secondary winding होगा ठीक है और यहां से हम input करेंगे अब तो बहुत जादे familiar होगे है चलिए बात करते हैं उसके बात फिर हम लोग diagram पे पहुचेंगे चलिए that is useful measuring of the angle of rotating machine such as an antenna platform यही बात बता है antenna transmitting antenna लेलो या फिर receiving antenna लेलो तो इसके position को जो हम लोग rotate करते हैं या रोटेट करवाते हैं तो जो angle कितना angle rotate करवाना है यह decide हम लोग इसके मदद से करते हैं ठीक है next point पे हम लोग बढ़ रहे हैं it is used as an error detector and as an rotary position sensor अब देखिए यहां पे बात कर दिया error detection की अब signal नहीं मिल रहा है फिर rotate करवा है signal नहीं मतलब error कितना degree के angle पे हमें मिलाना होगा ठीक है तो यह जो angle जितना हमें करना है suppose 120 पे हमको rotate कर दिलना है यहां से start किए 120 पे rotate करना start किए और 120 नहीं 110 degree हुआ तो 10 degree का error है नहीं आ रहा है तो थोड़ा सा और करेंगे और उसमें so करेंगा जहां से rotate करेंगे तो rotation के बाद जो हमारा secondary winding में वहां जो हमारा induced होगा current उसके मदद से हमें error का पता चल जाएगा कि error कितना आ रहा है कितना और ही इसको rotate करवाना चाहिए तो इस तरह से हम लोग measurement करते हैं तो यहां पे error detector का मतलब समझ में आ गया चलिए अब next point पर बढ़ते हैं और चुकि position sensor कर रहा है तो position को sensor कर रहा है चलिए next point पर बढ़ते हैं the error occurs in the system because of the misalignment of the soft soft का misalignment के कारण यह हमारा error occur हो रहा है अभी हम बताए कि अगर इसका misalignment का बात बोला जा रहा है misalignment यह जो आप देख रहे हो यही आपका alignment यह आपका fix है इसी से हम rotate करेगे और इसी से हम angle का measurement करेगे ठीक है उसको हम alignment कर दीए ठीक है समझ में आगे बात next point पर बढ़ते हैं in its general physical construction it is much like as electric motor electric motor जो होता है वो हमारा कुछ hollow होता है इस तरह से आप समझ सकते हो उसको इस तरह से और इसके बीच में हमारा यह run करता है देखिये तो कुछ इस तरह से structure नहीं दिया गया है और इसके अंदर यह साफ्ट क्या होगा आपका उटेट करेगा बात समझ में आगे तो यहां पर हमारा किस तरह से जो हमारा यह जो आपका है वह rotor winding है यह जो है आपका fix रहता है जिबकी यह आपका move करता है और इसी से connect रहता है क्या इसी से connect रहता है आपका वह घूमने वाला mobile port that means soft साफ्ट मतलब transmitter जिस पर कासा होगा है transmitter को ही exactly साफ्ट कर देगा है तो यहां पर हमारा starter winding fix रहता है rotor coil जो है rotor winding जो है वह move करता है और जब move करेगा इसका operational देखिए यहां पर diagram दिया गया है यहां पर जैसे आप देख रहे हो यह rotate करेगा जैसे जैसे रोटेट करेगा अगर suppose rotation कुछ इधर समय मिल गया तो यह अब यहां से इधर क्योर जाएगा जब इधर क्योर जाएगा तो इस coil के effect के कारण यहां पर हमारा secondary winding में क्या हो जाएगा current हमारा induced हो जाएगा अब जैसे जैसा its के closer जाएगा वैसे वैसे हमारा क्या होगा हमार और जादा उसमें induced होगा current तब हमें पता चल जाएग कि इसमें जादा current ं इंदूच् ata मतलब bez லाहा मतलब की यह जो है अपका यह हैं फिर से हम इस ने आइश्म का जैंगे तो इसमें हमारा करेंट इंडूस又ूना सट ओर जाए गा जो इसमें इंड्यूस्ट section गा फिर हमारा रोटेशन के बाद हमारा पता चलेगा सीट व्लस दिग्री त्मश स्ट्य जोग्णroph 2020-220 कितना हो गया 240 240 हो गया और 240 हमारा इस तरह से वहाँ पर मेजरिंग में हम एंगल मेजर कर लेंगे ठीक है तो इस तरह से हमारा यह वर्ग करता है इसी के बारे में हमें मिंसन किया गया है चलिए बात को समझते है एक एक बात को समझे है जो हम बात बताया है मेली यही बात का जिक्रिस में किय देखिए दर रिलेटीव मैंगिचूट्स और सेकेंडरी वैंडिंग मतलब कि यह हमारा वाइंडिंग है वो भी हमारा वाइंडिंग और यह भी हमारा वाइंडिंग अस्टार के पौं में है हम आपका यह जब हम बता रहे थे ए आरवी डीटी अ आरवी डीटी ने टी नेटवर्ड तो वहां पर अस्टार और डेल्टा के बारेम जिक्री किया थे तो अस्टार और डेल्टा के बारेम जो था हमारा क्या था तो हमारा अस्टार जो था, वो T connection था, और वही उसी को हम अस्टार होते, क्या T के जैसा नहीं दिखाई दे रहा है, अस्टार के जैसा नहीं दिखाई दे रहा हूँ, तो अस्टार के जैसा बिलकुल दिखाई दे रहा हूँ, ये दोनों को अगर meet कर दें हम, ये दोनों को meet कर दें, ये किया जा रहा है रिलेटिव मैगनिचूड ओप सेकेंडरी करेंट आर मेजर्ड एंड यूज तू डिटर्माइन दा एंगल आप दे रूटर रिलेटिव ठीक है तूदा स्टार्टर की कितना वो रूटेट किया यह जो आपका दिखाई दे रहा है स्टार्टर इसके कंपरीज इसमें कितना यह रूटेट किया तो एंगल में मिल गया और चुकी इसमें हमारा जो से केंडरी बाइंडिंग उसमें करेंट इंडूज रोगा तो जिसमें ज्यादा होगा वहां से हम आपका कर लेंगे ठीक है और इसी को दूसरे भासना बदाये गया है और दाकेंड्स कें अगर रूटेट करके इधर कर दिये है पहले यह पोजिशन था अब यह पोजिशन हो गया तो रिसीवर का भी डायेट्स जो है वो कुछ इस तरह से हमारा यूनी डायेक्शन यूनी सन मतलब अगर इसका इधर है तो इसका भी इधर होना चाहिए तभी तो यह ट्रांस्मीट करेगा तो इसको कैच करेगा रेसीट करेगा बात समझ में आ रहे है तो इस तरह से वो यूनी सन डायेक्शन में होता है ठीक है निट्स है हमारा the primary winding of the transformer fixed to the rotor rotor के comparison में हम कहें तो primary winding हमारा fixed होता है क्योंकि rotor देख रहे हो यही तो है इसी में था हमारा primary winding क्या है ठीक से है, is excited by an alternating current by electromagnetic induction, causes current to flow in three astar connected connections, astar connection हम बताए, three connected astar connections, यह क्या है, three astar connections में, यहाँ पे तो three का बनाए गया है, हलाके और भी जादा होता है, और इसका output कैसे हम रोग decide करते हैं, तो एक अगर वहाँ पकड़ लिए, दूसरा यह, अगर यहाँ जादा होना इसके बीच में relative motion को दिखाना है, यह दोनों के बीच में, तो हम यह दोनों का output लेंगे, अगर ये दोनों के बीच में दिखाना है तो हम ये दोनों का लेंगे अगर ये दोनों के बीच में दिखाना है तो हमें ये दोनों के बीच में और फुक लेंगे बात समझ में आ रही है तो इस तरह से हमारा ये वर्क करता है समझ में आगे बाद वही बातों को लिखा होगा है fixed at 120 degree in each other समझ में आगे बाद तो इस तरह से ये हमारा synchro जो है work करता है synchro के बारे में समझ में आगे होगा कि synchro है क्या, synchro work कैसे करता है समझ में आगे बाद आब हम बात करते हैं resolver की synchro और resolver छे मार्स में दोनों पूस्ता है इस बात को आप mind में set कर लेना कैसे लिखना है तो यह आपको यह जो point आपको दिया गया है यह आपको बिलकुल याद करने के purpose लेज आप लोग को अच्छा रहेगा लेकि exam में लिखना है तो आप यही points को para में आप लिख सकते हो आप ऐसे भी लिख सकते हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आप para में भी इसको लिख सकते हो इसके बाद यह point इसके बाद इसके बाद यह point इसके बाद उसके बाद डाग्राम उसके बाद यह आपका तब तक बने रहे है दपोल टेकनीक क्लासेस के साथ थैंकी सोलेज